पानी पत में तेज रफ्तार का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है एक बार फिर हाथसे में दो बेकसूर यूवकों की दर्दनाक मौत हो गई आपको बता दे कि सड़क के नारे खड़े पांच लोगों को अनियंति ट्रेक्टर टोली ने रौन दिया जिसमें दो लोगों की मौत और तीन खायल हो गए ट्रेक्टर ट्रोली चालक ट्रेक्टर छोर मौके से फरार हो गया पुलिस ने ट्रेक्टर ट्रोली को कबजे में लेकर मामले की जाँच शुरू कर दी है आपको बता दे कि हादसा आज पानीपत के गाउं कालकां के पास हुआ जहां तेज रफतार ट्रेक्टर चालक ने सड़क किनारे खड़े पांच लोगों पर ट्रेक्टर ट्रोली चड़ा दी जिसमें से दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और तीन गंभीर रूप से घायल हो गए जिनने उपचार के लिए अस्पताल मे लाए गया घटना को अंजाम देकर ट्रेक्टर चालक मौके से फरार हो गया बता दे कि गड़ी बेसिक गाउं के रहने वाले मृतक यूवक मजदूरी का काम करते थे ट्रेक्टर चालक की लापर वाही के कारण दोनों मौत के हत्थे चुड़ गए आपर पह है जो मारी बाइक खड़ीजी जो लडगे खड़ेजी दो तो एकस्पार होगी तीन गाईल है दो एकस्पार होगी मौके पही और तीन गाईल है एसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल इकन को खिलिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वारी झांक वेट एंटर्प्राइब